Good morning childrens, class fifth विषय हिंदी, चैप्टर आपका फोर्टीन। फोर्टीन चैप्टर है स्वर्ण नगरी की सैर। जैसे कि हमने आपको नेक्स्ट डे करवाया था, वचन करवाए थे, लिंक करवाए थे, अब हम आपको बुक में करवाएँगे फोर्टीन चैप्टर। चैप्टर का नाम है स्वर्ण नगरी की सैर। स्वर्ण नगरी मतलब जो जैसलमेर है उसको कहते हैं स्वर्ण नगरी। वहाँ पर घूमने गए थे, उस घटना को बताया गया है। देखिए पाठ का परिचय। जैसलमेर भारत की पश्चिमी सीमा में है। कहाँ पर है? भारत की जो पश्चिमी सीमा है वहाँ पर है। उसका जो उसका पहरा देता है यह रेतीला है। यह स्वर्ण नगरी किसी शहर से मेल नहीं खाती। यह किला त्रिकुट पहाड़ी पर बना है, त्रिकुटगढ़ के नाम से जाना जाता है। जो जैसलमेर है कौन सी पहाड़ी पर बना हुआ है? त्रिकुट पहाड़ी पर बना हुआ है और इसको त्रिकुटगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। महारावल जैसल ने इसका निर्माण कराया था। यहाँ रंग महल, मोती महल, जैन मंदिर व लक्ष्मी नाथ जी का मंदिर देखने को देखने योग्य है। पटवों की हवेली, नथमल की हवेली, सालम सिंह की हवेली आदि दर्शनीय हैं। ऊँटों की सवारी प्रसिद्ध है। पोकरण में शक्ति स्थल देखा। चिल्ड्रंस, ये हमारा जो पाठ का परिचय है, जो हम पाठ में जो पढ़ने वाले हैं, जो दिया हुआ है। अब देखिए हम भारत की पश्चिमी सीमा का सजग प्रहरी है जैसलमेर। कौन है सजग प्रहरी? जैसलमेर। इसे स्वर्ण नगरी, हेमनगर, भड़किवाड़ आदि नामों से भी जाना जाता है। किस किस के नाम, कि, किसके नाम है ये? जैसलमेर शहर के नाम है। स्वर्ण नगरी, हेमनगर और भड़केवाड़, ये इसके क्या है और नाम है। रेतीले धोरों ने जीवन को दुर्गम बना रखा है। वहाँ पे क्या है? रेत ही रेत है। लेकिन यहाँ की सुंदरता देख लोग दांतों तले अंगुली दबा लेते हैं। हमने सुना था जिस प्रकार लाखों लोगों के अंगूठे पर बनी रेखाएँ मेल नहीं खाती, वैसे ही यह स्वर्ण नगरी विश्व के किसी शहर से मेल नहीं खाती है। इतनी सारी बातें सुनने के बाद हमारी पूरी पांचवी कक्षा के विद्यार्थियों ने घूमने का निर्णय किया। सर्दी की छुट्टियों में हिंदी के अध्यापक संदीप जी के साथ हम जैसलमेर के लिए रवाना हुए। घर सर्दी की छुट्टियाँ थी, कहाँ गए? हम अपने टीचर के साथ घूमने गए। कहाँ? जैसलमेर। बीकानेर से रेल रात में चली। बरकत, मुरली, रोनित, किशोरी और हम सभी हँसी खुशी मजाक करते सो गए। ट्रेन में ही उनको क्या है, हँसी खुशी हँसी हँसी टिटोली मजाक करते ही नींद आ गई।
सुबह जैसलमेर के करीब पहुँचे तो देखा सूरज की किरणें जैसलमेर दुर्ग के पाषाण कणों को चमका रही हैं। दुर्ग मीन्स क्या होता है? किला होता है। पाषाण जो पत्थर होते हैं, जो दुर्ग के पत्थर थे, उनके कण को कणों को चमका रही थी, चमका रहा चमका रहा था सूरज। जैसलमेर पहुँचे, होटल में ठहरे, तैयार होकर घूमने निकले। सबसे पहले किले को देखना तय हुआ कि किसको देखेंगे सबसे पहले हम किले को देखेंगे। किला त्रिकुट पहाड़ी पर बना है, इसे त्रिकुटगढ़ नाम से भी जाना जाता है। महारावल राव जैसल ने इसका निर्माण करवाया। किसने करवाया? महारावल राव जैसल ने। हम प्रथम पोल अखई पोल से होते हुए दुर्ग के ऊपर पहुँचे। किले की सड़क भी पत्थरों की बनी हुई है। वहाँ हमने रंगमहल, मोती महल, जैन मंदिर देखे। लक्ष्मीनाथ जी के दर्शन भी किए। इनके पत्थरों पर कलात्मक खुदाई वाली देवी देवताओं की प्रतिमाएँ बनी हुई हैं। दुर्ग के चारों ओर निन्यानवे निन्यानवे का मतलब है नाइन्टी नाइन क्या है? बुर्ज हैं, जो खंबे होते हैं वो हैं। ये बुर्ज दुर्ग को मजबूती प्रदान करते हैं। इसे हवेलियों व झरोखों की नगरी भी कहते हैं। यहाँ पटवों की हवेली, नथमल की हवेली, सालम सिंह की हवेली आदि दर्शनीय हवेलियाँ हैं। इनके झरोखों पर की गई नक्काशी लाजवाब है। इनका सौंदर्य देख हम आश्चर्यचकित रह गए। देखिए, हवेलियाँ देखने के बाद हम गड़ीसर गए। यहाँ तालाब सदियों से यहाँ के बाशिंदों की प्यास बुझाता आया है। यहाँ का प्रत्येक पत्थर सौंदर्य बिखेरता नजर आता है। इसी की पाल पर मुक्तेश्वर मंदिर व बगीचियाँ बनी हुई हैं। दर्शन मोहित अनुराग को थकान महसूस होने लगी। इनको क्या हुआ? थकान महसूस होने लगी, मतलब घूमते घूमते परेशान हो गए। हम होटल में जाकर आराम करने लगे। दूसरे दिवस हमने बादल विलास और जवाहर विलास देखे। अमर सागर के जैन मंदिर व कुलधरा देखकर हम सम पहुँचे। सम क्या है? जैसलमेर में तहसील का नाम है सम। वहाँ रेत का अथाह समंदर हमें बरबस ही अपनी ओर खींचता है। वहाँ क्या है? रेत है, क्योंकि जैसलमेर कहाँ है? रेगिस्तान, राजस्थान रेगिस्तान में है, तो वहाँ पर क्या है? रेत ही रेत है और वो बहुत रेत कैसा है? बहुत ही मखमली है। हम सम के धोरों की मखमली रेत पर खूब नाचे गाए, खूब हम नाचे।
वहाँ ऊँट की सवारी ने बहुत रोमांचित किया। सूर्यास्त ने अपनी लालिमा बिखेरी और हम जैसलमेर लौट आए। क्योंकि सूरज ढल गया और जैसलमेर वापस लौट आए। रात में कैर सांगरी, पंचकुटा की सब्ज़ी व दाल बाटी चूरमा का आस्वादन किया। मतलब उन्होंने क्या किया? भोजन किया। अगले दिवस बड़ा बाग की छतरियाँ और वुड फॉसिल पार्क को देखा। बस का रुख पोकरण की ओर हुआ। अब बस कहाँ चल दी? पोकरण के लिए। पोकरण का शक्ति स्थल देखकर सभी का सीना गर्व से फूल गया। सेवली गाँव स्थित कदलीवन धाम के भी दर्शन किए। बस बीकानेर की ओर चल पड़ी। हम सभी आज भी इस यात्रा को याद करते हैं तो रोमांचित हो जाते हैं। उस समय खींचे गए चित्र आज भी उस यात्रा की याद ताज़ा कर देते हैं। वास्तव में यह यात्रा भुलाए नहीं भूलती। चिल्ड्रंस चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। आप चैप्टर की रीडिंग कर लेना और शब्दार्थ लर्न कर लेना। क्वेश्चन आंसर हम आपको नेक्स्ट डे करवाएँगे।